तो सबसे पहले एक नंबर देवाई 6 9 7 5 8 4 7 2 और यह 2 7 है इसमें 2 7 है उसका हम लोग difference निकलेंगे उसका place value का difference निकलेंगे इसलिए सबसे पहले नंबर लिख लेते हैं नंबर में यह है कि चलो 6 9 7 5 8 4 7 2 उसके बाद यह जो पहला 7 और दूसरा 7 है इसका हमें place value का जो difference से वो निकलना पड़ेगा तो सबसे पहले पहला 7 का यानि 7 कौन सा पहले वाला यानि फर्स्ट है ठीक है 7 फर्स्ट है उसका place value होगा 7 के लिए 7 है गुना एक और बाकी एक दो तेन चार पाच यानि पांच जीरो एक दो तेन पाच और इधर साथ एक हम साथ होता है एक तो तीन चार पाच और बाकी पाच जीरो यानि साथ लाक अब हम लोग दूसरे साथ का काम करेंगे दूसरे साथ का जो प्लेज भी निकलेंगे तो लिखेंगे 7, कौन सा 2nd वाला, यानि 2nd लिख लेता है, अब place value लिख लिख लेता है, place value, उसके बाद, उस 7 कुना 1 तो लिखना ही परेगा, अة, साथ, कुन एक, उसके बाद जिरफ एक ही नंबर है, इसलिए, एक, जिरो,- सट्तर , यानि धर्लाक्स है, अ हम अगर, सट्तर डेफारेंस करनेंगे उत्तर , तो ....इंसर आजाएगा, तो इसलिए लिख लेता है,owkap यह आप्शन होगा D, अब माइनस करते हैं, 0, 3, 9, 9, 9, 6, यह एंसर होगा,